दोस्तों, मंत्र का शाब्दिक अर्थ होता है स्तुति से युक्त प्रार्थना। किसी भी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर दिए गए विचार को भी मंत्र कहा जाता है। मंत्र शब्द से ही मंत्रणा या मंत्री भी उद्भूत है। किसी भी समस्या के समाधान हेतु खोजे गए मार्ग को भी मंत्र की संज्ञा दी जाती है। किंतु सामान्यतः हमारे यहाँ देवी देवताओं की की गई स्तुति या प्रार्थना को ही मंत्र कहा जाता है। दोस्तों, वेद की ऋचाएं मंत्र ही तो है। हमारा देश भारत एक धर्म प्रधान तथा धर्म निरपेक्ष देश है। साथ ही यहाँ विश्व में प्रचलित अधिकांश धर्म के अनुयायी रहते हैं, किंतु इनमें सनातन धर्म को मानने वाले बहुसंख्य हैं। दूसरे स्थान पर इस्लाम मतावलंबी है। इस्लाम मतावलंबियों के लिए कुरान शरीफ की आयतें ही मंत्र है, तो सिखों के लिए गुरुबानी जो उनके प्रसिद्ध धर्मगुरु ग्रंथ साहब में दिए गए हैं। इसी तरह जैनों के लिए जिन्नवाणी ही उनका मंत्र है। दोस्तों, सनातन धर्म में तो भगवान के अतिरिक्त अनेक देवी देवता हैं। सबों के उपासक भी अलग अलग हैं। कोई वैष्णव है तो कोई शैव, कोई शाक्त है तो कोई निराकार ब्रह्म का ही उपासक है। अपने देश में लोग कन कन में भगवान को मानते हैं। यहाँ तक कि अपने देश में लोग भक्तों की भी पूजा एवं आराधना करते हैं। जहाँ इतनी सारी मान्यताएं हों, वहाँ भला मंत्रों की कौन सी कमी है। सनातन धर्म के ग्रंथ तो मंत्रों से भरे पड़े हैं। सभी देवताओं के लिए अलग अलग मंत्र हैं। शास्त्रों के अलावा हमारे यहाँ ऋषि मुनियों ने भी मंत्रों की रचना की है। शंकराचार्यों एवं अन्य भगवत भक्तों द्वारा भी मंत्र बनाए गए हैं। सनातन धर्म इतना अधिक उदार है फ्रेंड्स कि सभी अपने अपने उपास्य की उपासना के लिए स्वतंत्र हैं। स्वाभाविक ही है कि जो जिस देवी देवता का उपासक होगा वह उन्हीं को प्रसन्न करने वाला मंत्र जपेगा या प्रार्थना करेगा। यह तो हुई विविधता की बात। अब आपको बतलाते हैं कि वर्तमान कलयुग का मंत्र कौन सा सही है। दोस्तों, यह सत्य है कि समय अनुसार मंत्र एवं पूजा विधियां भी बदलती रहती है। सतयुग में जप तप, त्रेता युग में यज्ञ हवन आदि तथा द्वापर में पूजा अर्चना से जो फल प्राप्त होता था वही पुण्य फल कलयुग में हरि नाम संकीर्तन से प्राप्त होता है। अपनी अपनी आस्था के अनुसार आज भी कुछ लोग महामृत्युंजय का जप करते हैं तो कुछ शक्ति की अधिष्ठात्री दुर्गा की। दोस्तों, बृहदारण्यक पुराण के अनुसार हरि नाम ही सबसे उत्तम मंत्र है। दोस्तों, इसी बात का समर्थन श्री चैतन्य महाप्रभु, श्री गौरांग महाप्रभु एवं पंचम मूल जगत गुरु श्री कृपालु जी महाराज तथा उनके परम प्रिय शिष्य स्वामी श्री मुकुंदानंद श्री महाराज ने भी किया है। श्री कृपालु जी महाराज ने तो स्पष्ट रूप से कहा है कि हरि नाम की ताकत हरि से तनिक भी कम नहीं है, बशर्ते नाम मन से लिया जाए। हरि नाम की महिमा इतनी अधिक है कि एक व्यक्ति तो गुरु की आज्ञा से राम शब्द का उल्टा यानी मरा मरा जप कर महान संत महर्षि वाल्मीकि बन गया, जिन्होंने बाद में रामायण लिख डाली। श्री कृपालु जी महाराज ने नाम की महिमा का बखान करते हुए कहा है कि नाम के अधीन तू है गोविंद राधे, तेरा नाम लेने वाला तुझको रुला दे। किंतु आगे उन्होंने यह भी कहा है फ्रेंड्स कि नाम का सुमिरन या स्मरण मन से होना चाहिए, अर्थात जो भी मंत्र बोला जाए वह मन से होना चाहिए। कलयुग में हरि नाम की प्रधानता इसलिए भी दी गई है कि इस समय संस्कृत पढ़ने और जानने वाले बहुत कम लोग हैं और सारे मंत्र संस्कृत में हैं। मंत्रों के एक शब्द के, एक अक्षर के, एक स्वर की भी अलग गलती हो जाती है तो उसका अनर्थ हो जाता है और परिणाम बहुत बुरे होने लगते हैं। इसलिए इस समय हरि नाम कीर्तन ही सबसे बड़ा मंत्र है। किसी भी आराध्य का नाम लेने से पूर्व उनका स्मरण करना अत्यंत आवश्यक होता है, तभी उसका फल सार्थक हो सकेगा, अन्यथा नहीं। तभी तो श्री कृपालु जी महाराज ने कहा है कि नामी को बुलाओ पूर्व गोविंद राधे, नाम गाने से पूर्व नाम में बिठा दे। वाल्मीकि को देखो गोविंद राधे, मरा मरा कही राम ब्रह्म को बुला दे। कुल मिलाकर फ्रेंड्स यह कहा जा सकता है कि हरि का नाम चाहे जिस किसी रूप में लिया जाए वह सर्वथा मंगलकारी ही होता है। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे को ही आज मूल मंत्र के रूप में अत्यधिक मान्यता है। इसके अतिरिक्त भगवान ने हमें इतनी छूट दे रखी है कि हम उनका नाम चाहे जिस रूप में भी ले लें, अंत में जन्मों से अपनी बाह फैलाए वात्सल्यमयी दृष्टि से हमारी प्रतीक्षा कर रहे हैं और हम पर करुणा दिखाना चाह रहे हैं, क्योंकि वे अकारण करुण वरुणालय होते हैं। तो दोस्तों यह थी जानकारी कि कलयुग में कौन सा मंत्र सर्वश्रेष्ठ है और मंत्र का क्या प्रभाव पड़ता है भगवान पर। उम्मीद करते हैं फ्रेंड्स आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और दोस्तों ऐसे ही धर्म और इतिहास से जुड़े हुए ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहने के लिए आप हमारे इस चैनल Gyan Manthan को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।